हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर किसी भी देश का foreign policy independent ना हो तो उस देश का कुछ वैसा ही होता है जैसे कि Pakistan का हो रखा है। यूएस को जब भी Pakistan का इस्तेमाल करना होता है तो यूएस आईएमएफ के द्वारा कुछ लोन्स दिलवाता है और साथ में कुछ वेपन्स भी दे देता है Pakistan को, और लगे हाथ एक दो Pakistan के फेवर में स्टेटमेंट्स भी दे देता है। उसके बाद जो Pakistan के लीडर्स है उनको ये लगता है कि Pakistan बहुत ही करीब है USA का। तो एज अ कंट्री जब आप किसी के ऊपर इतना ज्यादा डिपेंडेंट रहते हैं तो चांसेस काफी हाई होता है कि सामने वाला देश आपका इस्तेमाल अपने हिसाब से करेगा, क्योंकि वो आप में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। रिसेंटली यूएस ने Pakistan को धमकी दी है कि वो उनके ऊपर Sanctions लगा देगा, क्योंकि 22, 23 और 24 तारीख को Iran के president Ebrahim Raisi official visit पे Pakistan आते हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं सब पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे और इस वीडियो के खत्म होते होते हमें ये समझ में आ जाएगा कि क्यों हमें किसी भी देश पे एक लिमिट के बाद डिपेंड नहीं होना चाहिए। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये कुछ ऑफिशियल फोटोज रिलीज किए गए थे Pakistan के द्वारा, जहां पे आप देख सकते हैं इब्राहिम राइजी Pakistan में है, जहां पे Pakistan और Iran मिलके ये फैसला करते हैं कि वो अपने बायलैटरल ट्रेड को लगभग 10 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स तक पहुंचाएंगे। और इसी साल के शुरुआती दिनों में Iran और Pakistan के बीच में रिलेशंस खराब हो जाते हैं, तो लगे हाथ इनको ये लगा कि अगर किसी भी तरीके से बायलैटरल ट्रेड होता है तो Pakistan और Iran के बीच में रिश्ते भी सुधरने शुरू हो जाएंगे। जिसको देखते हुए यूएस का एक बड़ा स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि किसी भी तरीके से अगर Iran से नजदीकी बढ़ाई जाएगी Pakistan के द्वारा तो वो डायरेक्टली Sanctions को अट्रैक्ट करता है। US State Department के डेप्यूटी Spokesperson जिनका नाम Vedant Patel है, इनका ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है जहां पे ये कहा जाता है कि किसी भी तरीके से कोई देश अगर Iran से नजदीकी बढ़ाता है और सोचता है उसे बिजनेस करने के लिए तो वो कहीं ना कहीं पॉसिबल Sanctions को अट्रैक्ट करता है यूएस के द्वारा। और वहीं पे डिप्टी Spokesperson ये भी कहते हैं कि हालांकि Pakistan के पास अपने foreign policy को कैसे चलाया जाए इस बात की independence है। कहने का मतलब बहुत ही साफ और बहुत ही स्पष्ट है कि पहले लाइन में आप कह रहे हो कि अगर किसी भी तरीके से Iran से नजदीकी बढ़ाई जाएगी तो वो यूएस का पॉसिबल Sanctions को अट्रैक्ट करता है। वहीं दूसरी तरफ ये कहता है यूएस का Spokesperson कि Pakistan एक इंडिपेंडेंट नेशन है। इसका ये मतलब होता है कि वो देश अपने फॉरेन रिलेशन को खुद से मैनेज कर सकता है। तो शायद इससे ज्यादा वेल क्राफ्टेड डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट कुछ नहीं हो सकता है, जहां पे कहने की बात नहीं है कि पिछले साल ही यूएस के कहने पे Pakistan को कुछ आईएमएफ से लोन मिले थे और उसी लोन मिलने के आसपास Pakistan ने यूक्रेन और इसराइल दोनों को वेपन्स बेचे थे। तो कहने का मतलब है कि जब यूएस को लगता है Pakistan का इस्तेमाल किया जाए तो यूएस इस्तेमाल करता है, और जब लगता है कि उसके ऊपर कुछ Sanctions लगा दिया जाए तो वो लगाता है। यहाँ पे मैं किसी भी तरीके से Pakistan को या यूएस को मैं बुरा या अच्छा नहीं कह रहा हूं। geopolitics में कोई भी देश सही या गलत नहीं होते हैं। आप जितने केपेबल होते हैं, आपके एक्शंस, उतने ही इंडिपेंडेंट होते हैं। अब क्योंकि Pakistan और Iran के बीच में रिलेशंस अच्छे नहीं हैं, तो जब इब्राहिम राइजी Pakistan विजिट करने वाले थे तो कुछ इस तरीके से होर्डिंग्स और पोस्टर्स लगाए गए थे जहां पे इस तरीके से दिखाया जा रहा था कि Iran और Pakistan एक नए रिश्ते की शुरुआत कर रहे हैं और जो रिश्ता काफी लंबे दिनों तक चलेगा। हालांकि उस वक्त भी बहुत सारे एनालिस्ट थे जो कि खुद Pakistan के ही थे, उनका ये मानना था कि ये सिर्फ और सिर्फ दिखावा है, Pakistan और Iran के रिलेशंस अच्छे नहीं हो सकते हैं। इसके पीछे के दो तीन वजह तो एक तो बहुत साफ है कि Pakistan सऊदी अरेबिया, यूएई इनके करीब काफी है और वहीं पे सऊदी अरेबिया और यूएई टोटली अगेंस्ट है Iran के। उसके बाद Pakistan बहुत हद तक करीब है USA का और ठीक USA का Iran से नहीं बनता है। और क्योंकि Iran और Pakistan के बॉर्डर लगते हैं बलूचिस्तान प्रोविंस में, तो वो भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों चांसेस बहुत कम है Iran और Pakistan के अच्छे संबंध होने का। वहीं इसी सप्ताह USA ने चार कंपनीज के ऊपर Sanctions लगा दिए, जिसमें कि तीन कंपनीज जो थे वो चाइनीज कंपनीज थे। अब इनका काम ये था कि ये Pakistan को कुछ मिसाइल से रिलेटेड रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहे थे। तो कहने का मतलब है कि एक तरफ तो जब जरूरत पड़ता है USA Pakistan से वेपन्स खरीदता है, लेकिन वहीं जब दूसरी तरफ Pakistan अपने मिसाइल प्रोजेक्ट पे काम करता है तो यूएस रॉ मटेरियल सप्लाई करने वाली कंपनीज के ऊपर Sanctions लगाता है। तो कहने का मतलब है कि अगर आपके पास रॉ मटेरियल्स ही नहीं रहेंगे तो आपके जो मिशन है, आपके जो प्रोजेक्ट है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो इन अ वे उस पर भी Sanctions लग जाते हैं। वहीं अगर आप थोड़ा सा हिस्ट्री में बैक जाएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जब Pakistan अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को शुरू कर दिया था तो उस वक्त भी यूएस को मालूम था कि Pakistan अपने न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है। हालांकि उस वक्त यूएस यूके Pakistan को सपोर्ट किए थे एज एन न्यूक्लियर स्टेट बनने में। सो अगर किसी भी तरीके से Pakistan का foreign policy इंडिपेंडेंट होता तो उसके पास एक बहुत ही अच्छा चांस था जहां से वो काफी सस्ते कीमत में Iran से ऑयल और नेचुरल गैस खरीद सकता था। Iran के पास दुनिया का fourth largest proven oil reserve है और क्योंकि Iran और Pakistan दोनों एक नेबरिंग कंट्री है तो इसलिए जो ट्रांसपोर्टेशन का जो चार्जेस होता, जो समय होता, वो काफी कम होता। और पॉसिबिलिटी ये भी है कि Iran से लिया हुआ ऑयल Pakistan और भी देशों में सप्लाई करता। और उसके बाद सऊदी अरेबिया चाहे ओमान हो गया, ये लोग चाहते हैं कि Iran से दुनिया भर के जो रिलेशंस रहे वो अच्छे ना रहे और साथ में Iran के ऊपर Sanctions भी लगा रहे, क्योंकि Iran के पास भी इतने तेल है कि अगर Iran ऑयल बेचना शुरू कर देता है तो चांसेस काफी हाई हो जाते हैं कि जो ऑयल का प्राइस है वो गिर जाए। तो इन अ वे अगर ऑयल का प्राइस गिर जाएगा तो सऊदी अरेबिया, ओमान, यूएई इन सब पे डायरेक्ट इंपैक्ट पहुंचेगा। सो, अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो एक चीज हमें समझ में आता है एज एन इंडियन, वो ये है कि हम किसी भी देश पे ओवर डिपेंडेंट ना रहें, चाहे वो रशिया हो चाहे कोई और भी देश क्यों ना हो। और इनफैक्ट अगर हम यूएस से भी इन्वेस्टमेंट लेते हैं तो हमें ये इंश्योर करना है कि हम उस इन्वेस्टमेंट को मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत ले, जहां पे हमारे देश की जो कंपनीज हैं उनको भी बड़े बड़े कंपनीज के साथ काम करने का फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हो। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.